मान्य पर्दान मंत्री जी मैं असोक कुमार बेतला गुवाटी आसाम से बोल रहा हूँ तो जै जिनेंदर जै जिनेंदर आप आप बोलते चलिए आप माई की चिंदा मत कीजिए मुझे सुनाई दे रहा है कि मैं सर मेरा बलुड अलो अरे आप माई की चिंता मत कीजिए वह चिंता मत कीजिए माई की वह जो करते हैं करने दीजिए असोक जी को करने दीजिए सब लोग मदद करने जाओं के तो क्या होगा वाई मैं प्लड प्रेसर और डाइविटीज का पेसेंट हूँ मेरा 2015 में हाट का बाइपास सरजरी हुआ था तो सर मैं लगातार पांच वर्सों से विगत चार वर्सों से मैं दवई ले रहा था अंग्रेजी दवई तो फिर मेरे मित्रों ने परिचितों ने बोला कि यहां बेलतला गवाटी में मोदी जी की एक दुकान इधर में खुली है आपका यहां पुरा गवाटी में मोदी जी की दुकान के नाम से ही यहां जाना जाते हैं आपका तो मैं यहां दुकान में पहले मेरा खर्चा आता तो अभी मेरा जो वर्तमान खर्चा है यहां से लगबग 900 रिपया महिने का यह होता है तो मेरी लगबग 2500 रिपया की यह होती है आपकी बच्चत होती है मैं यह बच्चत है मेरी पोती है यह मननिया इसकी मैं आपके परदान यह जो शूकनिया योजना ना परदान मंत्री शूकनिया की इसको मैं यह बच्चत में इसको नाम क्या है पोती का मननिया बैतला से अधिया जैहिन मनिया दादा जीर इसेवा करती हो के नहीं करती हो करती ओ दादा ंजी की सेवा करती हो कर दिए कर। शार है यह जो में सुगर की स्प्रम चाहर मेरे करदं भी और व दो बढ़ते रही है हमारी यह आपके लिए वह noblom और यह दो कुछ मारी मत्री जी ओलोगां वह भी सब्सक्राइब तो मुझे मिल जाएगी सर मैं उसी की बजलत से ही में मा कमक्या की से ही में और दूआ और दोई दोनों से ही में हुआ दुआ मा कमक्या की और दोई आपकी मोदी जी की सास और मेरा परिवार मेरा सहयोगी यह सब यह जंकार जी दुधेडिया जी इन्होंने मेरे को मतलब बोले थे बोले यह दोई है जो आप मतलब मोदी जी की दुकान है इसे मतलब यह दोई आप लीजे और सर करोना वाइरस का आपको जो बीमारी चल रही है उसके बारे में आप मतलब सुझाओ दीजे सर चलिए असोग जी आप अपनी तबियत की तो चिंता करते हैं लेकिन आपको कॉरोना वाइरस से औरों की तबियत की भी चिंता है मुझे अच्छा लगा और आपने जन अउसदी से जो पैसे बचे हैं और आपने जो मोदी की दुकान का नाम कहा है मुझे कई जगा से पता चल अब हो आए कि सब लोग मोदी की दुकान बोल रहे है कि आपके इस प्यार के लिए मैं आपका बहुत आभारियों हूँ जहां तक आपने आपने यापने ना वाइरस की बात की तो यह सही है कि बहुत से लोग इसे लेकर बहुत चिंता में प्रूंदे कर मैं समझता हूँ इसमें आपकी और हमारी हम सब की सतर्ता बहुत महत्वपून है चाहे केंद्र सरकार हो या हमारी तमाम राज्य सरकारे हो या मुनिसिपालिटी हो ग्राम पंचायत हो सभी इस मामले को लेकर उचीत इंतजाम और देखरेक में जुटे हुए है हमारे पास कुशल डॉक्टर और मेडिकल स्टाप भी है सौंसादन भी है और जागरुक आप जैसे अनेक नागरिक भी है हमें बस अपनी सावधानियों में कोई कमी नहीं आनी देनी चाहिए और ये भी समझ लेना चाहिए कि सावधानिया क्या है बड़ी-बड़ी बाते नहीं है जी ये अलग-अलग माद्यों में से आपको साहित पता भी चलता होगा लेकिन हम सुनते हैं एक कान से दूसरे कान से निकाल देते हैं मैं फिर से एक बार जब आपने मुझे पूछा है तो मोका ले लेता हूँ और आपके माद्यम से देश के सभी नागरिकों के लिए वो सारी बाते मैं दोहरा रहा हूँ और मैं कहता हूँ का आप भी याद रखिए और हर स्कूल में, कॉलेज में, सब जगा पे बताईए देखिए क्या करना है एक तो हमें बीना जरूरत के कहीं इखठा होने से बचना होगा और दूसरा, हमें बार बार जितना हो सके अपने हाद धोते रहना चाहिए और बराबर सभाई करनी चाहिए अपने चेहरे को, अपने नाक और अपने मूँ को बार बार छूने की हमारी जो आदत है अब थोड़ा उस आदल को बदलना होगा जितना हो सके इस आदत को हमें कंट्रोल करना है और धूले हुए हाथों से ही अपने मुँग को टच करना चाहिए जानकारों का कहना ये है कि ये खांसते या छिंकते समय जो छीटे निकलते हैं सांस के साथ ऐसे छोटे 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 बिंदू निकलते दिखते भी नहीं है उसमें जो भी संपर्ग में आता है उसे ये फैलता है ऐसे में जिस भी चीज़ पर ये छीटे गिरते हैं उसमें ये वाइरस कई दिनों तक जिवित रह सकता है इसलिए बार बार साबुन से हाथ दोना बहुत जरूरी है एक और आदत हमें जरूर डालनी है अगर खांसी और छीख हमें आती है तो कोशिच यही करनी है कि दूसरों पर इसके छीटे न पड़े और जो कपड़ा या रुमाल हमने छीखने के समय इस्तिमाल किया होता है उसे भी दूसरों के संपर्क में न आने दे साथियों जिन जिन लोगों को ये संक्रमन हुआ है उनको तो जरूरी निगरानी में रखा ही जा रहा है पूरे वाच में रखा जाता है लेकिन अगर किसी साथी को शक होता है कि वो किसी संक्रमित साथी के संपर्ग में आया है तो उसको बहुत गवराने की जरुवत नहीं है अपने मूँ को मास्क से ढंक करके या किसी बड़े कपड़े से ढंक करके सबसे पहला काम करना चाहिए किसी ने किसी नज़िदी की अस्पताल में चेक कर वा लिजिए यह बहुत जरूरी है परिवार में जो बाकी लोग होते हैं उनको भी इनफेक्शन होने की आशंका ज्यादा होती है ऐसे में उनको भी जरूरी टेश करा लेने चाहिए ऐसे साथियों को मास्क भी पहनने चाहिए ग्लव्ज भी पहनने चाहिए और दूसरों से कुछ दूरी बना करके रहना चाहिए मास्क पहनना है या नहीं पहनना है इसे लेकर जानकारों की अलग-अलग राय है लेकिन ध्यान यही रखना है कि खांसते या च्छिंकते समय जो हवा निकलती है उसके साथ जो छोटे-छोटे बारिक ड्रॉप निकलते हैं ड्रॉपलेट्स वो दूसरों पर न जाएं वैसे मास्क पहनते समय भी एक चीज ध्यान रखनी है मास्क को एड़्जेस करते हमारा हाथ बार-बार मुह और को छूता है इस से बचाव की जगह infection फैलने की आशनका बढ़ जाती है साथ यो ऐसे समय में अफ्वाएं भी तेजी से फैलती है कोई कहता यह नहीं खाना है वो नहीं करना है कुछ लोग चार नहीं चीजी लेकर के आ जाएंगे कि यह खाने से करोना वाइरस से बचा जा सकता है धीकना करने से बचा जा सकता है मेरी सभी देश्वास्य प्राथना है महरबानी करके इन अफ्वावों से भी बचना है आपको कुछ भी लगता है जो भी करे अपने डॉक्टर की सलह से ही करे हम स्वायम डॉक्टर न बढ़ जाए और हां पूरी दुनिया आजकल नमस्ते की आदत डाल रही है अगर किसी कारण से हमने ये आदत छोड़ दी है तो हम भी हाथ मिलाने के बजाए इस आदत को फिर से डालने का भी मैं समाता यो उत्तम समय है नमस्ते करके ही एक दूसरे को ग्रीट करना चाहिए तो मुझे विश्वास है कि छोटी छोटी बाते हैं शाहिद डॉक्तर लोग भी आपको यही बताएंगे आप भी सबको यही बताएए डराओने डरने की जरूत नहीं है भाई प्यादा करने की जरूत नहीं है अप्पाई भलाने की जरूत नहीं है बस इतनी सीच चिंता करनी है करने की जरूत नहीं है